Hello dear learners, welcome back to my channel. So in this lecture we will discuss the method to find the sum of first n terms of an AP. So let's get started. So as we all know, ये हमारा है टेंथ क्लास का मैथ्स का chapter number five arithmetic progression, जिसमें कि हम देखेंगे कि sum of first n terms of an AP को हम कैसे फाइंड करते हैं, उसका मेथड क्या होता है। So sum of first n terms find करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि किसी AP की n terms क्या होती है। सो प्रीवियस लेक्चर में मैंने बहुत डिटेल में बताया कि n terms क्या होती है, nth टर्म क्या होती है और उसको हम फाइंड कैसे करते हैं, उसका Formula क्या होता है। सो, अगर आपने वो नहीं देखा तो एक बार जाकर ज़रूर से देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मिल जाएगा, ऊपर आई बटन पे भी मिल जाएगा, तो एक बार वो चीज़ देख लेना। सो, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है sum of first n terms of an AP, तो इसीलिए आपको n terms के बारे में पता होना चाहिए। तो समझते हैं कि सम का मतलब क्या है। यहाँ पे एक मैं AP लिखूंगी, AP मेरी है one two three four and five। ये मेरे पास एक AP है जिसमें कि फर्स्ट टर्म है मेरी वन, लास्ट टर्म है मेरी फाइव और टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हैं फाइव और इनमें डी क्या है, डिफरेंस क्या है वन का। सो मैं एक बार लिख लेती हूँ। यहाँ मेरे पास ए वन है वन, डी डिफरेंस है मेरे पास वन, नंबर ऑफ टर्म्स हैं total n and last term that is A five है फाइव। सो ये हो गई डिटेल। नाउ अगर हमें पूछा जाए कि इस AP का सम क्या है, इस AP में जो फर्स्ट फाइव टर्म्स हैं इनका सम क्या है, तो हम कैसे देखेंगे। मतलब ये कि वो आपसे पूछ रहे हैं कि one plus two plus three plus four plus five बताइए। ठीक है, ये तो हो गए हमारे पास छोटे टर्म्स, तो आप इसको डायरेक्टली प्लस करके भी बता सकते हैं कि इसका सम आपके पास फिफ्टीन के इक्वल होगा। लेकिन अगर आपके पास कुछ ऐसी AP आ जाए जिसमें आपकी टर्म्स हैं बड़ी, जैसे eleven twelve thirteen fourteen fifteen आ जाए, तो वो भी एक AP फॉर्म करेगी जिसमें डिफरेंस होगा वन का, लेकिन वो क्योंकि टर्म्स बड़ी है उसका सम निकालना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में हमारे पास होता है एक formula sum of first n terms को फाइंड करने का। सो Formula का डेरिवेशन क्या है उतनी टेक्निकलिटी में नहीं जाएंगे, हम बस देखेंगे कि Formula है क्या। सो जनरल हमारे पास Formula होता है, सम को हम रिप्रेजेंट करते हैं एस से, और क्योंकि जन इन जनरल हम sum of n terms देख रहे हैं तो इसलिए हम इसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं एस एन। वो होता है हमारे पास equal n by two two A plus n minus one into D. ये होता है हमारे पास sum of first n terms का Formula. एन मतलब नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, ए मतलब आपका आ गया इसमें फर्स्ट टर्म, डी आ गया आपके पास डिफरेंस। तो जैसे हमारे पास ये एक AP है one two three four and five, इसका हमें चाहिए सम, मतलब हमें ये चाहिए one plus two plus three plus four plus five क्या होगा, तो उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। हमारे पास यहाँ पे एन है five, so five by two यहाँ पे टू इंटू ए है मेरे पास one plus n minus one मतलब five minus one that is four, और डी है मेरे पास one. So five by two, two plus four that is six. So five into six plus divided by two करेंगे थ्री। सो ये आपके पास आ गया फिफ्टीन। ये चीज़ मैंने बोली थी कि हम one plus two plus three plus four plus five करेंगे तो आपका आ जाएगा फिफ्टीन। तो ये होता है हमारे पास sum of n terms को फाइंड करने का मेथड। लेकिन ये Formula यूज़ कहाँ होगा, जहाँ पर आपके पास AP फॉर्म करेगी। ये जो Formula है ये स्पेशली AP के लिए ही है। आप रैंडमली कोई भी टर्म्स को लेकर सम नहीं निकाल सकते, ये वहाँ ही वर्क करेगा जहाँ पर आपकी AP फॉर्म करेगी, इस चीज़ का ध्यान रखना। सो ये एक आपके पास Formula हो गया और मैंने बता दिया कि आपका ये Formula जो है वो ये वर्क करता कैसे, इसमें क्या क्या टर्म्स क्या क्या बताती हैं। अब इसी से रिलेटेड एक और Formula बनता है हमारा। सो, जैसे कि हमने एक Formula देखा अभी, S N is equal to N by two two A plus N minus one into D. ये हो गया हमारा एक Formula जो अभी मैंने देखा। लेकिन ये तब वर्क करेगा अगर आपके पास AP में आपको ए पता चल रहा है, डी पता चल रहा है और आपको एन पता है। व्हाट इफ अगर आपको सिर्फ ए और लास्ट टर्म गिवन हो, आपको फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म गिवन है, पूरी AP नहीं गिवन, उस केस में आप डी की वैल्यू क्या डालेंगे, नहीं डाल सकते। इसलिए ऐसे केस में आपके पास एक और Formula बनता है। Formula लिख देती हूँ, वो कैसे डिराइव हुआ वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। सो हमारे पास सेकेंड Formula बनता है S N is equal to N by two A plus A N. ये होता है हमारे पास sum of n terms का। तो जब भी आपको कोई क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो आपको बताया जाएगा कि आपको फर्स्ट थर्टीन टर्म्स का सम निकालना है, फर्स्ट ट्वेल्व टर्म्स का सम निकालना है, फर्स्ट फाइव टर्म्स का सम निकालना है। तो जब भी आपको वो चीज़ लिखी होगी तो आप एन की जगह वो चीज़ तो लिख दोगे। लेकिन अगर आपको AP नहीं गिवन है, आपको फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म गिवन है, उस केस में आप Formula यूज़ करोगे ये वाला। अब आपको दोनों फॉर्मूले लर्न नहीं होते, कोई बात नहीं, दोनों में से कोई एक लर्न करिए, दूसरे का मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप डिराइव कर सकते हो। सो हम इसी फॉर्मूले से इस फॉर्मूले को बनाते हैं। हमारे पास ये Formula है N by two A plus A N. अब हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि हमारा जो ए एन होता है, ए एन को फाइंड करने का Formula क्या होता है। ए एन का Formula होता था A plus N minus one into D. ठीक है, ये Formula तो आपको पता होगा। बस ये Formula जो है ना, इसी की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे। सो ए ये वाला लिख दिया plus A plus N minus one into D, ये मैंने यहाँ पे ए एन की वैल्यू लिख दी। Now N by two A plus A आपका आ जाएगा टू ए प्लस बाकी एज इट इज़ रहेगा N minus one into D.
सो बन गया हमारे पास यही वाला formula, n by two, two a plus n minus one into d. ये हो गया आपके पास sum of n terms का। तो अगर आपने ये वाला Formula लर्न किया और आपको बाय चांस दूसरा Formula नहीं लर्न होता है या भूल जाता है एग्जाम में या डाउट होता है, तो आप एक मिनट में जल्दी से जल्दी इसको डिराइव कर सकते हैं। तो आप ये वाला Formula बना लेंगे। अगर आपने ये वाला Formula लिखा है, ये वाला लर्न किया है, तब भी आप इसको ये बना सकते हैं। उस केस में क्या करेंगे, यहाँ पे जो टू ए है उसको स्प्लिट करके ए और ए लिख दोगे, फिर जो पूरा टर्म जो बनेगा उसको आप ए एन लिख लेना, तो दूसरा Formula भी बन गया। तो आप दोनों में से कोई, अगर आप एक ही लर्न करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो मैंने आपको ये बता दिया कि आपका ये Formula कहाँ वर्क करेगा। फर्स्ट Formula वर्क करेगा जहाँ पे आपको प्रॉपरली एक AP गिवन होगी। AP गिवन है तो आप वहाँ पे डी भी निकाल सकते हैं ईजिली। फर्स्ट टर्म आपको दिख जाएगी और आपको sum of n terms में बताया जाएगा कि कितने टर्म्स का सम निकालना है, तो वहाँ पे आप एन की वैल्यू लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपको AP पूरी नहीं गिवन है, आपको बोला गया है कि आपको sum of first n terms का वैल्यू निकालना है, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म आपको गिवन है, उस केस में आप यूज़ करेंगे इस फॉर्मूले को। ओके, सो आई होप आपको ये चीज़ समझ आई होगी कि sum of n terms कैसे फाइंड करते हैं। तो अब हम एक NCERT की एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ आ जाए कि फॉर्मूले को यूज़ कैसे करना है। सो आपके पास क्वेश्चन है कि आपको फाइंड करना है sum of first 22 terms of an AP, और AP गिवन है आपके पास 8, 3, minus two and so on. So ये आपके पास एक क्वेश्चन गिवन है, आपका एग्जाम्पल है NCERT का ही। इसको कैसे फाइंड करना है, हमें बोला गया है कि हमें फाइंड करना है sum of first 22 terms, N की जगह लिखा है 22, इसका मतलब हमें तो बोला गया है एस ट्वेंटी टू फाइंड करना है और गिवन किया आपको AP गिवन है, ये हमें करना है फाइंड। गिवन है आपको AP, तो AP में आपको सबसे पहले तो फर्स्ट टर्म देखकर पता चल रही है 8, डी आपको पता चल जाएगा, आप माइनस करेंगे 3 से 8 को, सो डी आपका आ जाएगा माइनस फाइव। और आपके पास नंबर ऑफ टर्म्स क्या है, अब इस केस में नंबर ऑफ टर्म्स हमें क्या देखनी है, हमें जो सम निकालना है, हमने निकालना है 22 टर्म्स का सम, हमने एन को 22 ही लेना है क्योंकि हमें सिर्फ 22 टर्म्स का सम निकालना है, फर्स्ट 22 टर्म्स का। फर्स्ट मतलब यहाँ से जो स्टार्टिंग में स्टार्ट हो रही है, यहाँ से 22 टर्म्स जो आएंगी उसका हमें सम निकालना है। सो ये चीज़ हमें गिवन है, तो फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर लेते हैं। Formula था S twenty two is equal to N by two था, एन की जगह लिखूंगी मैं twenty two by two, two into A था, ए की जगह eight plus N minus one मतलब twenty two minus one that is twenty one into D है मेरा माइनस फाइव। सो ये कैंसिल हो जाएगा, 11 आ जाएगा। सो ये आपके पास आ जाएगा 16 माइनस वन जीरो फाइव।
So 11 into minus eighty nine that is minus nine seventy nine. तो हमने कितने इजीली फाइंड कर लिया कि हमारे पास फर्स्ट 22 टर्म्स का सम क्या है। सो, आपको समझ आ गया होगा कि हमने इसको फॉर्मूले को कैसे यूज़ करना है। सो नाउ आपकी NCERT में एक Formula लिख दिया गया है। Formula है आपका sum of first n positive integers का। तो वो Formula आया कैसे, उसको हम डिराइव कैसे कर सकते हैं, उसको एक बार देख लेते हैं। सो, हमारे पास गिवन है, हमें फाइंड करना है sum of first n positive integers. Now सबसे पहले तो पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होता है? पॉजिटिव इंटीजर्स मतलब 1 2 3 4 अप टू इन्फिनिटी तक जितने भी नंबर्स हैं वो सब आते हैं आपके पॉजिटिव इंटीजर्स। लेकिन हमें बोला कि फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स बताइए, मतलब 1 2 3 4 5 कर करके एन तक आपको लिखना है। अब उसका हमने निकालना है सम। तो सबसे पहले लिख लेते हैं कि हमारी AP क्या बनेगी। AP आपकी हो जाएगी 1 2 3 4 अप टू एन, क्योंकि हमें n terms की वैल्यू निकालनी है। सो, हमें निकालना है इसका सम। तो सम के लिए S N is equal to formula हमारे पास, हम कौन सा Formula यूज़ करेंगे, हम कर लेते हैं फर्स्ट और लास्ट टर्म वाला, क्योंकि हमें यहाँ पे फर्स्ट टर्म भी गिवन है, लास्ट टर्म भी गिवन है, तो ईजी हो जाएगा हमारे लिए। सो, हमारे पास Formula होता है ए प्लस ए एन, तो ए की जगह हम लिखेंगे वन प्लस ए एन हमारे पास है एन। ये कौन सा Formula यूज़ किया मैंने, S N is equal to N by two A plus A N का, ठीक है। तो बस ये Formula बन गया N by two into N plus one, या इसको ऐसे लिख सकते हैं N into N plus one whole divided by two. ये आपके पास Formula हो गया sum of first n positive integers का। इस फॉर्मूले को रखना याद। ओके, सो अब आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि sum of first n terms का मतलब क्या होता है और उसको हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। दोनों फॉर्मूले में मैंने आपको बता दिए। अब कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जिसमें आपको nth टर्म फाइंड करनी होती है, मतलब ए एन की वैल्यू निकालनी है, आपको सम दिया होगा दो टर्म्स का। तो इस तरह के क्वेश्चंस कैसे देखे जाते हैं उसको भी एक बार कर लेते हैं हम डिस्कस। सो लेट्स सपोज कि आपको गिवन है कि sum of first five terms is equal to 15 and sum of first four terms is equal to 10, ये आपको गिवन है और आपको फाइंड करना है ए फाइव कि फिफ्थ टर्म क्या होगी। मतलब ये कि हमें गिवन है कि आपकी फर्स्ट फाइव टर्म्स का सम है 15 और आपकी फर्स्ट फोर टर्म्स का सम है 10। आपको फाइंड करना है कि आपकी फिफ्थ टर्म कौन सी होगी। इस तरह के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व किए जाते हैं उसके लिए आपको करना है, आपको फाइंड करना है ए एन की वैल्यू। सो ए एन का Formula हो जाएगा आपका सम ऑफ पहले तो n terms, मतलब यहाँ पे 5 लिखा है, सो ए फाइव में से माइनस करना है आपको sum of first four terms को। सो ए फाइव आपका आ जाएगा 15 minus ten, A five is equal to five.
अब ये मैंने रैंडम वर्ड तो लिए नहीं है कि हमारे पास फर्स्ट फाइव टर्म्स का फिफ्टीन है सम और फर्स्ट फोर टर्म्स का टेन है। ये मैंने ली है AP जो कि हमने प्रीवियसली देखी थी। AP मेरे पास कौन सी थी? AP थी वन टू थ्री फोर फाइव। अब मैंने ये वाली टर्म्स क्यों ली हैं ताकि आपको मैं प्रूफ दिखा सकूं कि ये Formula वर्क करता कैसे है। ये मेरे पास AP है, इसमें फर्स्ट फाइव टर्म्स कौन सी है? One two three four five, five है हमारे पास फर्स्ट फाइव टर्म्स, और फर्स्ट फोर टर्म्स क्या है? फोर। अब अगर आप फर्स्ट फाइव टर्म्स का सम देखें डायरेक्ट प्लस करके, तो आपको पता चलेगा ये वन प्लस टू आ गया three, three plus three six, six plus four ten and ten plus four, ten plus five fifteen. So मतलब ये मेरी फर्स्ट फाइव टर्म्स का एस फाइव क्या आ रहा है? फिफ्टीन। यही मैंने यहाँ पे लिखा। फर्स्ट फोर टर्म्स की अगर मैं बात करूँ तो one plus two three, three plus three six, six plus four ten. तो फर्स्ट फोर टर्म्स का सम आ गया मेरे पास टेन। और मुझे पूछा गया है कि आपको फिफ्थ टर्म बतानी है, first second third fourth fifth term बतानी है। तो फिफ्थ टर्म मेरी क्या आ गई? फाइव। अब ये फाइव कैसे आ गई? हमने क्या किया एग्जैक्टली? हमने किया ये फाइव टर्म्स का पहले सम लिया जो कि आ रहा है फिफ्टीन, इसमें से हमने माइनस कर दिया ये फर्स्ट फोर टर्म्स का सम, तो क्या रह गया? ये वाली टर्म रह गई। यही हमें करनी थी फाइंड। ठीक है, तो हमने क्या किया, सम ऑफ फाइव टर्म्स का लिया पहले फिफ्टीन, उसमें से माइनस किया सम ऑफ फोर टर्म्स को, दैट इज टेन, तो आपका आंसर आ गया फाइव। तो ये जनरल Formula क्या है, इसका Formula है A N is equal to S N minus S N minus one. So इस फॉर्मूले को भी याद रखना, जो भी वैल्यू निकालनी है उसका वाला सम पहले लिखना है, माइनस करना उससे एक पहले, एक कम वाला। ठीक है, जैसे फिफ्थ टर्म निकालनी थी तो एस फाइव लिया, माइनस किया एस फोर से। तो ये Formula भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, आपके आने वाली एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस में यूज़ होगा ये। सो बस आज के इस टॉपिक में इतना ही है, जिसमें हमने कुछ फॉर्मूलेज देखे। पहले तो हमने sum of first n terms के दो फॉर्मूलेज देखे, एक वो जिसमें आपको डी गिवन होगा तो आपने नॉर्मली सॉल्व करना है, अगर आपको लास्ट टर्म गिवन है, आपको डी नहीं गिवन है, तब आपको कैसे चेक करना है वो भी Formula मैंने बता दिया। फिर हमने देखा NCERT में हमें दिया गया था फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स का Formula, सो हमने वो भी डिराइव करके देख लिया कि कैसे बनता है Formula, और आपको मैंने कहा वो लर्न कर लेना। और लास्ट में हमने देखा इस तरह के कंडीशंस जहाँ पर आपको दो सम दिए गए हैं और आपको nth टर्म फाइंड करनी है, तो वो भी आपको मैंने विद प्रूफ बता दिया कि कैसे ये सॉल्व करते हैं, और इसका Formula भी याद रख लेना। So that's all for today. अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आए हैं, so do hit the like button and also subscribe my channel for upcoming videos. So stay tuned for the next video जो कि हमारी आएगी एक्सरसाइज 5.3। So till then take care, bye bye, thank you so much.